इबरानियों के नाम पत्री, दूसरा अध्याए, इस कारण चाहिए कि हम उन बातों पर जो हमने सुनी हैं और भी मन लगाएं ऐसा नहो कि बह कर उनसे दूर चले जाएं, क्योंकि जो वचन स्वर्गदूतों के द्वारा कहा गया था, जब वह स्थिर रहा और हर एक अपराध और आग्या न मानने का ठीक ठीक बदला मिला, तो हम लोग ऐसे बड़े उध्धार से निश्चिंत रहकर क्योंकर बच सकते हैं, जिसकी चर्चा पहले पहल प्रभू के द्वारा हुई और सुनने वालों के द्वारा हमें निश्चे हुआ, और साथ ही परमेश्वर भी अप इसकी चर्चा हम कर रहे हैं, स्वर्गदूतों के आधिन न किया, बरन किसी ने कहीं यह गवाही दी है, कि मनुश क्या है, कि तू उसकी सुधी लेता है, या मनुश का पुत्र क्या है, कि तू उस पर द्रश्टी करता है, तूने उसे स्वर्गदूतों से कुछ ही कम किया, तूने उस पर महिमा और आदर का मुकुट रखा और उसे अपने हाथों के कामों पर अधिकार दिया। तूने सब कुछ उसके पाओं के नीचे कर दिया। इसलिए जब कि उसने सब कुछ उसके आधिन कर दिया। तो उसने कुछ भी रख न छोड़ा जो उसके आधिन ना हो। पर हम अब तक सब कुछ उसके आधीन नहीं देखते, पर हम ईश्यू को जो स्वर्ग दूतों से कुछ ही कम किया गया था, मृत्यू का दुख उठाने के कारण महीमा और आदर का मुकुट पहिने हुए देखते हैं, ताकि परमेश्वर के अनुग्रह से हर एक मनुश के लिए मृत्यू का स्वाद चखे, क्योंकि जिसके लिए सब कुछ है और जिसके द्वारा सब कुछ है, उसे यही अच्छा लगा, कि जब वह बहुत से पुत्रों को महीमा में पहुँचाए, तो उनके उधार के करता को दुख उठाने के द्वारा सिध्ध करे, क्योंकि पवित्र करने वाला और जो पवित्र किये जाते हैं, सब एक ही मूल से हैं, इसी कारण वह उन्हें भाई कहने से नहीं लजाता, पर कहता है कि मैं तेरा नाम अपने भाईयों को सुनाऊंगा, सभा के बीच में मैं तेरा भजन गाऊंगा, और फिर यह है कि मैं उस पर भरोसा रखूं और फिर यह है कि देख मैं उन लड़कों सहीत जिससे परमेश्वर ने मुझे दिये, इसलिए जब कि लड़के मांस और लोहु के भागी हैं, तो वह आप भी उनके समान उनका सहभागी हो गया, ताकि मृत्यू के द्वारा उसे, जिसे मृत्यू पर शक्ती मिली थी, इबराहिम के वंश को संभालता है, इस कारण उसको चाहिए था, कि सब बातों में अपने भाईयों के समान बने, जिससे वह उन बातों में, जो परमेश्वर से संबंध रखती हैं, एक दयालू और विश्वास योग्य महायाजक बने, ताकि लोगों के पापों के लिए प् खुठाया, तो वह उनकी भी सहायता कर सकता है, जिनकी परिक्षा होती है.